आप तस्वीर में देख रहे होंगे कि किस तरह से बच्रा जो जन्म लिये हैं इसको दो मूँ है और तीन आख है बोतल में जो है दूध पिलाया जाता है इस तरह से देखिए ये अपना से दूध नहीं पी पाते हैं बोतल में इसको दूध पिलाया जाता है ये थोड़ा सा इ दिखाने जा रहा हूँ जी हाँ ये चमतकार है कि एक गाय से जो है एक ऐसा बच्छरा जो जन्म लिये हैं उनको दो मुह है और तीन आँख है जी हाँ ये अजीवो गडिव जो आपको हम दिखा रहे हैं वीडियो आज हम आपको दिखाएंगे देखिए सिधा आईए यहाँ और ये जो एक तरह से भगवान का ही चमतकार कहा जाएगा इसको देख सकते हैं यही वो बच्छरा है जो गाय से जन्म लिये हैं तस्वीर में देख रहे होगे कि किस तरह से जो बच्छरा जो जन्म लिये हैं इसको दो मुह है और तीन आँख है आईए हम यहाँ पर पूरी जानकारी देंगे आपको और ये शायद आप पहली बार देख रहे होगे अभी तक जो है इसा नजारा ये द्रिश आप नहीं देखे होगे कि एक बच्छरा को दो मुह और तीन आँख होता है उससे पहले हम दिखाएगे यहाँ पर देखिए जब ये बच्छरा जन्म लिय तो यहाँ पर पुजा पाठ भी हो रहा है जिनका घड है यहाँ अलग से देखिए एक सेड बना दिया गया है यहाँ पर दान पेटी है यहाँ जो है महादेब बावा को भोला बावा को यहाँ पुजा भी जाता है देख सकते हैं और आईए सिधे हम यहाँ पर जानकारी ल अभी तक आप लोग यह जो तस्वीर है नहीं देखे होंगे इस तरह का बच्छरा जो अभी तक आफ है नहीं देखे होंगे दो मुह और तीन आँख इसको थोड़ा सा एक वार नजदिक से दिखाईएगा फिर से देख सकते हैं दो मुह है इसको देखिए एक मेन मुह जो है अभी तो यह अपने आप में काफी अजुवा है और इसको भगवान का चमतकार ही कहा जाएगा भगवान का जो यह कहीं ने कहीं चमतकार है अच्छा इजे जन्म जे ललके एके बाद गौं के लोग सब खुब जमा भागे लिएगा कर देखिए बहुत दूर-दूर से इवराल चे चानम लेके बाद आहां सब करना में मनें भागे लेए अमरे के सोचछे भुलाब भाच्छे फुजा पात करें त्री नेत्र अच्छे बगल अगलके सब पुजाव्जा करें लावेश्य पात करें चेक्छे अच्छे शराज इस बच्छरा का एक ये भी पड़ेशानी है इसको दिखाइए जरा नजडिक से दिखाइये तस्वीर में इसको बोतल में दूद पिलाया जाता है मेने मुह सपिये, देख सकते हैं जो बड़ा वाला मुह है, सामने वाला जो मुह है, उसी मुह से ये दूध भी पिते हैं, और इसको पिलाना पड़ता है, बोतल से पिलाना पड़ता है, और इसके गले में दिखा ये थोड़ा देखिए, लाल कपड़ा, माला, यानि इसका यहां पर जब से यह जन्म लिये हैं तब से लोग काफी दूर-दूर से इसको देखने आ रहे हैं और सोसल मिडिया में भी काफी तेजी से यह वैरल हो रहा है इसलिए हमने आपको आप लोगों को दिखाने के लिए सिधा शुपॉल जिला के बसंतपूर में सितापूर में आ अच्छा बच्रा जे बड़ा है ते एकरा की कर वे अगर कोई खड़ी देल चाहते ते बेच वे ना ना इदेवका करून जे है जह ते हम रादू एरी घरे परा अधर पुजापाथ सब दिन है तो बाबा एहं के घौर भले लेई है अच्छा जन्म लिये है तो की कह मादेव अजे बाए सब भला करें अच्छा इजे महादेब बाबा के लिए घर बने आदलीये मंधिर टैप के एता दान पेटी राख दलिये तकी बिचार छे कि आगां से आगांद करीगाद ज़ीरेगा हां तो देख सकते हैं इन्हीं बाबा का घड है यह और यहां पर जो है और भी ग्रामीन भी है यह हम इन लोगों से भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं क्या नाम हुआ तो बच्छरा जो जन्म लिये हैं तीन आख है दो मुँ है मेरा उमर तो अभी बच्पन साल चल रहे हैं मैं कभी देखा नहीं था इस्तरा का द्रीज सुन्ते थे कि मतलब यहां एसे हुआ है मंगर चिसमारे हो घर में इस तरह इस तरहां का महादेव जी a चिपवा जो सुनते थे इत्रिय्ल आँक का होता है महादेव जी शक्षा देख लेता है साक्षा China पूजा दरोज चरीच अहें के घर घाट है अग्श он ईंया लोग दूर दूर सावीं चक एक की नाम नाम बने पनचाननद पासमा टैट मत नहीं हुएल जोश पुजापाध हमेंशा चेंजा मंदिर बने त्याव डाण-पेटि रिख दने चे डान-पेटी रैक दलि ये सही वाद चे और लोग सकी अपील करेल चाहवे के क्यों तरह सह्यों करेलोग लोग साकनी कुछने काने लोक को बाझ अभीक पॉमान खुर्च Catholic जल्ययगों दादी है क्या धाती खेते महादव के रूप में बचला हहाँ दखना है तो परहले कहीं से लिखास ने पिछा संबुर्दर थे नहीं सिंदुर्ण स्थे कर दोब altijd कर ना करेंगा दोब अहां सब पुजा पाठ करेंगें हां तो खरेंगे नहीं सेत सकती ना करेंगे करेंगें आप जाब ये ले बास्ति में तो कोई ने आती करते उगरामन भावले तब ने ले बास्ति में आने भावति ये थे थे थिये भागमान सब जागवा जैचा है जैठीन ओकरा सारधा पढ़ले वठीने अईले तो देख सकते हैं सुपॉल जिला के बसंदपूर परकंड के सितापूर वाड नमबर 10 से मैं ये सिधा तस्वीर आपको मैं दिखा रहा था और लगातार जो आप तस्वीर में देख रहे हैं शाक्छात महादेव का रूप लेकर आए हैं त्रिनेत्र महादेव और कहा जाता है कि महादेव का जब तिसरा आँख जब खुल जाता है तो उसका जो किरपा है हड़ एक व्यक्ति पर बरसने लगता है तो यहाँ साक्षात आप देख सकते हैं कि बच्छा जो है तीन आँख लेकर आए हैं दो मुह भी है तो इनको यहाँ के लोग जो है साक्षा त्रीनेत्र महादेव मान रहे हैं और सामने में देख सकते हैं इनके लिए अलग से घर भी बना दिया गिया है दान पेटी भी रख दिया गिया है तो इस तरह की अगर आप लोग कभी अजीवो गडिव तस्वीर इस तरह का अगर आप लोग कभी बच्छरा देखे होगे तो कमेंट्स करके बताइए नहीं भी देखे होगे तो ऐसे बच्छरा के बारे में आप क्या सोचते हैं ये अजीवो गडिव जो बच्छरा पैदा लिये हैं गाई से इसके बारे में आप लोग क्या सोचते हैं और चैनल पर पहली बार आये हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे अगर फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो फोलो कर लिजे धन्यवाद